जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि शिक्षा विभाग बिहार सरकार की तरफ से गोपालगंज जिले का स्कूल आवंटन कर दिया गया और जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी गोपालगंज के हैं तो उनके तरफ से कार्यालय आदेश जारी किए गए हैं आपके पदस्थापन पत्र वितरण को लेकर। उसके साथ ही जो आप लोग का वेतन भुगतान है उसके संबंध में इसमें देखिए जो आप लोग का पदस्थापन पत्र दिया जाएगा दोनों लोग को, चाहे आप B P S C T R E two में हो या फिर B P S C T R E first के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में। यहाँ पर जो आप लोग का डेट है नौ फरवरी दो हज़ार चौबीस यानी कि कल, यहाँ पर क्या है कि सुबह दस बजे से आप लोग का पदस्थापन पत्र दिया जाएगा। यहाँ पर आपके स्थान जो है वो दिए गए हैं वी एम फील्ड आपका गोपालगंज है, वहाँ पर आपको जाना है पदस्थापन पत्र लेने। अब यहाँ पर देखिएगा, जैसे आप यहाँ पर गोपालगंज से हैं तो यहाँ पर जो आप लोग का पदस्थापन पत्र दिया जाएगा, यहाँ पर दो चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एक तो आपका काउंटर संख्या, दूसरा आपका यहाँ पर प्रखंड का नाम, यानी किस प्रखंड से आप यहाँ पर हैं, यानी जो आप लोग को विद्यालय आवंटित किया गया होगा। तो जो आपका विद्यालय किसी न किसी प्रखंड के अंतर्गत होगा तो आप प्रखंड का नाम जो है वो देखिएगा। फिर उसके बाद जो आपका काउंटर संख्या है उसी काउंटर संख्या पर आप लोग का पदस्थापन पत्र दिया जाएगा। इसमें आप चाहे किसी भी, चाहे आप B P S C T R E two में हो या फिर B P S C T R E first के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में हो, चाहे आप किसी भी वर्ग के शिक्षक हो या फिर आप किसी भी विषय के टीचर हैं, यहाँ पर जो आपका मेन है वो आपका मेन है आपका जो प्रखंड का नाम है वो, और जो आपका काउंटर संख्या है वो आप यहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर हम नीचे एक एक करके स्क्रॉल जो है करते जा रहे हैं, आप अपने प्रखंड का नाम जो है वो देख लीजिएगा। उसके बगल में जो आपका काउंटर संख्या है उसे भी आप यहाँ पर देखिएगा, पाँच काउंटर संख्या, यहाँ पर आपका प्रखंड का नाम जो है वो आपका दिया गया है कटिया, फिर उसके बाद विजयपुर छः आप, और फिर उसके बाद आप यहाँ पर नीचे अपने प्रखंड का नाम जो है वो देख लीजिएगा। फिर उसके बाद हम यहाँ पर बगल में आते हैं तो यहाँ पर एक काउंटर संख्या ग्यारह, फिर बारह, फिर तेरह, फिर उसके बाद चौदह, फिर यहाँ पर पंद्रह पे आएंगे तो जो आपका हेल्प डेस्क है, हेल्प डेस्क है वो यहाँ पर आपका बना गया है। तो ये आपका जो काउंटर संख्या है और जो आपका प्रखंड का नाम है उसके हिसाब से आप लोग का पदस्थापन पत्र दिया जाएगा। आई होप अपना जो प्रखंड संख्या, प्रखंड का नाम है वो आप देख लिए होंगे और उसके साथ जो आपका काउंटर संख्या उसे भी आप जो है वो देख लिए होंगे। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स को लेकर बोला गया है कि जैसे आप पदस्थापन पत्र लेने जाएंगे तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना है। तो जो आपका मूल आधार कार्ड यानी जो आपका ओरिजिनल आधार कार्ड है वो आपको यहाँ पर लेकर जाना है। काउंसलिंग सह उन्मुखीकरण जो आपका एक पत्र मिलता है जब आप लोग काउंसलिंग और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराते कराए थे तो वो वाला आपको पत्र लेकर जाना है। तदर्थ नियुक्ति पत्र यानी जो आपकी औपबंधिक नियुक्ति पत्र जो कि आप लोग को तेरह जनवरी दो हज़ार चौबीस को दिया गया था वो आप लोग को यहाँ पर लेकर जाना है। उसके अलावा जो आपका बीपीएससी वाला एडमिट कार्ड होगा यानी जो आपका प्रवेश पत्र है वो आपको लेकर जाना है। और यहाँ पर आप लोग पदस्थापन पत्र लेंगे तो दो दिन के अंदर जो आप लोग को विद्यालय आवंटित किया गया है उस विद्यालय में आप अपना योगदान जो है वो सुनिश्चित करेंगे, यानी आप अपना कार्यभार वगैरह जो है उस विद्यालय में आप ले लेंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पर बगल में आएंगे, देखिए यहाँ पर जो आपका गोपालगंज जिला शिक्षा पदाधिकारी की तरफ, तरफ से दिशा निर्देश दिए गए हैं ये आपका आठ नौ पेज का है, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, अंत तक जुड़े रहेगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो आपके पूर्व से जैसे आप पहले से शिक्षक हैं या फिर आप अन्य सेंट्रल गवर्नमेंट में या फिर आप राज्य सरकार में ही दूसरे डिपार्टमेंट में आप यहाँ पर जॉब कर रहे हैं यानी नौकरी कर रहे हैं, तो जो आपका त्याग पत्र और जो आपका एनओसी वगैरह हो या फिर जो आपका अनापत्ति प्रमाण पत्र है ये सभी आप प्रस्तुत करेंगे। उसके बाद ही जो आपका पदस्थापन पत्र है वो आप लोग को यहाँ पर दिया जाएगा।
और यहाँ पर आपके नियोजित शिक्षक को लेकर बोला गया कि आप नियोजित शिक्षक हैं या फिर आप टीआरई फ़र्स्ट में आप यहाँ पर अध्यापक हैं तो जो आपका यहाँ पर त्याग पत्र है वो आपका यहाँ पर स्वीकृति होगा और स्वीकृत होने के बाद ही यहाँ पर जो आप लोग का टीआरई टू के अंतर्गत जो आप लोग का पदस्थापन पत्र है वो आपका यहाँ पर दिया जाएगा। तो जो भी नियोजित शिक्षक हैं या फिर आप लोग नौकरी में होंगे तो ये जो आपका दूसरा वाला पॉइंट है, इससे अपने से भी अच्छे तरीके से जो है वो देख लीजिएगा। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे जो आपका तीसरा वाला बिंदु दिया गया है, इसमें आपके डॉक्यूमेंट्स को लेकर आपका बोला गया जिसमें आपका सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आप देखेंगे तो आप लोग B P S C T R E two का या फिर B P S C T R E first के सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट में चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं तो आप जो भी फॉर्म सबमिट किए थे अपना फॉर्म भरते टाइम सभी डॉक्यूमेंट्स आपको जो है यहाँ पर आप लोग को जो है वो दो सेट में जो है वो रख लेना है और जो आपके विद्यालय के एचएम होंगे, ये आपका कब का बात किया जा रहा है, जब जैसे आप लोग पदस्थापन पत्र लेने के बाद विद्यालय में आप लोग कार्यभार जो है वो लेंगे तो जो आपके एचएम होंगे, क्योंकि एचएम के ही समक्ष ही आप लोग को कार्यभार लेना होता है तो वहाँ पर जो एचएम होंगे उनको दो सेट में आपको फ़ाइल में बंद करके वो जो आपका डॉक्यूमेंट्स है, सभी डॉक्यूमेंट्स, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे C TET, B TET S TET वगैरह है, जो भी आपका शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता है उसको लेकर बोला गया है, आपका जाति हो या फिर आपका निवास हो या फिर एनसीएल हो या फिर दिव्यांगता हो या फिर स्वतंत्रता सेनानी हो या फिर जो भी एक्स वाई जेड जितने भी आपके अंक पत्र डॉक्यूमेंट्स वगैरह है, मैट्रिक का हो, डी एल एड का हो, बी एड का हो, कुछ जो कुछ भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, हर एक डॉक्यूमेंट्स आप दो सेट में करके आपके जो विद्यालय के एचएम होंगे उनको आपको यहाँ पर जो है वो दे देना है। ये आप तीसरा वाले पॉइंट को आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आप लोग फोल्डर वगैरह पे जमा करेंगे तो उस पर आप अपना नाम वगैरह, रोल नंबर, कौन से कक्षा में आप सेलेक्ट हुए हैं और कौन सा विषय है, किस विषय के आप टीचर हैं, ये सभी चीज़ आप जो है जो आपका फाइल होगा उसके ऊपर जो है आप लिख दीजिएगा। फिर उसके बाद आप यहाँ पर चौथे पॉइंट पर देखेंगे तो चौथे पॉइंट पर आपका वहीं बोला गया है कि यहाँ पर सुनिश्चित ये करना है कि जो काउंसलिंग मतलब जो कैंडिडेट काउंसलिंग कराया था वही कैंडिडेट यहाँ पर पदस्थापन पत्र लेने भी आ रहा है या फिर कहीं अलग अलग तो नहीं ना है, ऐसा आपका जो है ये पदस्थापन पत्र देते टाइम ऐसा जो है आपका सुनिश्चित जो भी कर्मी होंगे उनको यहाँ पर करना है। और फिर यहाँ पर देखेंगे तो आपके स्व घोषणा पत्र को लेकर बोला गया है कि जैसे आप लोग विद्यालय में योगदान वगैरह जो है वो लेंगे, पदस्थापन पत्र आप यहाँ पर लेंगे तो जो आपका स्व घोषणा पत्र है वो आप लोग को यहाँ पर सबमिट जो है करना है। फिर उसके बाद छठवें वाले पॉइंट पर देखेंगे तो इसमें कोई उस तरीके का महत्वपूर्ण नहीं है, बस यहाँ पर जैसे आप लोग पहले से टीचर वगैरह हैं तो जो आपका त्याग पत्र या फिर बकाया आरोप लंबित पत्र वगैरह है, ये सब हर एक चीज़ आपको प्रमाण पत्र वगैरह सबमिट करना है। उसके बाद ही जो आप लोग का पदस्थापन पत्र है वो आप लोग यहाँ पर वितरित जो है पक्का किया जाएगा, यानी उसके बाद ही आप लोग का पदस्थापन पत्र दिया जाएगा। और फिर यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो सैलरी है उसको लेकर यहाँ पर आपका बोला गया है। जैसे आप यहाँ पर आठवें पॉइंट पर देख सकते हैं जो आपका वेतन है, क्योंकि यहाँ पर आपका बोला गया कि जो नवनियुक्त शिक्षक हैं यानी B P S C T R E two या फिर B P S C T R E first के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में, तो यथाशीघ्र यहाँ पर क्या है कि आप लोग का जो वेतन का भुगतान है वो भी यहाँ पर आपका शिक्षा विभाग की तरफ से किया जाएगा। इसलिए वेतन भुगतान से संबंधित यहाँ पर आपका बोला गया कि अगले दिन ही यहाँ पर जो आपका प्राण वगैरह है उसके लिए यहाँ पर आप लोग को आवे, आवेदन जो है करना होगा, जिसके संदर्भ संबंध में जो आपका डीडीओ कोड वगैरह रहता है, हर एक चीज़ जैसे आप लोग का जो योगदान वगैरह है, हर एक चीज़ कंप्लीट होने के बाद जो आपके शिक्षा विभाग है उनकी तरफ से आपका डीडीओ कोड वगैरह आपका दे दिया जाता है, जिससे जो आपका प्राण वगैरह होगा, ये जो आपका प्राण है उसको लेकर आप यहाँ पर देखेंगे जो आपका प्राण है उसके लिए यहाँ पर आपको अगले दिन ही जो आपका आवेदन वगैरह है वो आप लोग को यहाँ पर कंप्लीट जो है करना है, क्योंकि बिना प्राण के, बिना प्राण आपका कंप्लीट हुए जो आपका सैलरी है वो आपका शिक्षा विभाग की तरफ से आपका वेतन भुगतान जो है आपका नहीं किया जाएगा। और यहाँ पर प्राण के लिए जो आपके डॉक्यूमेंट्स है उसको लेकर यहाँ पर आपका बोला गया है कि जैसे आप अपना प्राण के लिए आवेदन करेंगे तो जो आपका आधार कार्ड है वो आपका लगेगा, जो आपका पैन कार्ड है वो आपका लगेगा, और जो आपका बैंक पासबुक है वो आपका यहाँ पर लगेगा, और जो आपका विद्यालय का पदस्थापन पत्र है वो आपका यहाँ पर बोला गया है। सभी ये सभी जो है वो आप यहाँ पर अच्छे तरीके से जो आपके फोटो कॉपी वगैरह है हर एक चीज़ ये जो है आपको संलग्न करना है, यानी आपको यहाँ पर जमा जो है करना है। फिर उसके बाद नौवें पॉइंट पर कोई इस तरीके का महत्वपूर्ण यहाँ पर नहीं दिया गया है। और फिर उसके बाद जो ये आपका पत्र है ये सभी जो अधिकारी या फिर जो भी विभाग है उनको यहाँ पर प्रतिलिपि जो है पक्का किया गया है। और बगल में आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपके स्वघोषणा पत्र है आप इसे जो है देख सकते हैं। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो और यहाँ पर आपके पत्र था, जैसे आप यहाँ पर जो आपका अनापत्ति प्रमाण पत्र है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। हालांकि इसे इन सभी पीडीएफ को हम टेलीग्राम पर शेयर करेंगे तो कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक आपको देखने को मिलेगा, तो वहाँ से भी जाकर आप इसे डाउनलोड करके जो है वो देख लीजिएगा। फिर इसके बाद जो आपका यहाँ पर अध्यय प्रमाण पत्र है वो आपका यहाँ पर इस तरीके से आपका दिया गया है, तो जिसको जो आवश्यकता होगा आप यहाँ पर जो है अपने स्तर से देख लीजिएगा। और फिर नीचे आप यहाँ पर आएंगे तो ये जो आपका नोटिस है ये आपका प्राण के लिए जो है आपका बोला गया है, जो कि ऊपर ही हमने हमने बता दिया कि जो आपका प्राण वगैरह है उसके लिए आप आवेदन करेंगे तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स और किस तरीके से आपका लगेगा। यहाँ पर हर एक चीज़ जो है आपका बोला गया, जिसमें आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड, जो आपका ज्वाइनिंग लेटर, नियुक्ति पत्र वगैरह है, और कैंसिल चेक यहाँ पर आपका बोला गया है। तो यदि आपके पास कैंसिल चेक नहीं है तो जो आपका पासबुक होगा, पासबुक का जो आपका पहला पेज होगा उससे भी यहाँ पर आपका चल जाएगा, कोई इस तरीके का आपका दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर जो आपका बैंक अकाउंट वगैरह है वो आपका यहाँ पर डिटेल को लेकर आपका बोला गया, जो आपका आईएफएससी कोड वगैरह है वो आपका यहाँ पर रहना चाहिए। और जो आपका फोटो है क्योंकि अपलोड होगा वो आपका यहाँ पर होना चाहिए, जो आपका सिग्नेचर है और जो आपके नामिनी वगैरह है कि आप सर्विस वगैरह में जैसे नामिनी वगैरह आपका बनाया जाता है या फिर इस तरीके से, तो ये आपके नामिनी वगैरह डिटेल जो है वो आपके होने चाहिए। तो ये आपका प्राण को लेकर है, तो आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। जैसे आप यहाँ पर गोपालगंज जिले से होंगे तो प्राण के लिए भी आप यहाँ पर जो है वो तैयार रहेगा, क्योंकि जितना जल्दी ही आपका प्राण के लिए आवेदन होगा उतना ही जल्दी आपका प्राण नंबर जो है वो आपका जनरेट होगा। और जैसे ही आपका प्राण नंबर जनरेट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो उसके बाद आपका जब शिक्षा विभाग की तरफ से सैलरी आपका भेजा जाएगा तो सबसे पहले आपका ही यहाँ पर सैलरी जो है वो आपका आएगा, जो कि बहुत सारे जो शिक्षक होते हैं जो कि इसी में आप लोग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा देर करते हैं। और इतना आपका कन्फर्म है, इतना आप ध्यान रखिएगा कि जब तक आपका प्राण जनरेट नहीं होता है, यानी जो आपका प्राण प्राण वाला आपका जो प्रोसेस है वो आपका कंप्लीट नहीं होगा, तब तक आप लोग का जो वेतन है वो आपका यहाँ पर भुगतान नहीं किया जाएगा, यानी आप लोग का जो सैलरी है वो आपका नहीं दिया जाएगा। तो इसलिए जितना जल्दी हो सके एक तरीके से जो आपका प्राण है वो आपका काफ़ी ज़्यादा मेन होता है, जितना जल्दी आप प्राण के लिए आवेदन करेंगे उतना जल्दी आपका प्राण जो है वो नंबर जनरेट होकर आ जाता है और उतना जल्दी ही जैसे आपका प्राण जनरेट हो गया, उसके बाद जब भी आपका शिक्षा विभाग की तरफ से वेतन भुगतान किया जाएगा तो उसमें आपका किसी भी तरीके का डिले वगैरह नहीं होता है, आपका तुरंत जो है वेतन भुगतान हो जाएगा। वो तो आपका ठीक है, प्राण के लिए है, उसे आप ध्यान रखिएगा। लेकिन उससे भी यहाँ पर सबसे पहले जो आपका मेन महत्वपूर्ण है वो आपके यहाँ पर जो आपका पदस्थापन पत्र है उसको लेने को लेकर, तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा, यहाँ पर आपके स्थान दिए गए हैं और यहाँ पर 9 फरवरी यानी कि कल से आपका यहाँ पर जो पदस्थापन पत्र है वो आपका यहाँ पर दिया जाएगा। प्रखंड का नाम देख लीजिएगा और जो आपका काउंटर संख्या है वो आपका यहाँ पर जो है वो दिया गया है। तो ये आपका गोपालगंज जिले का आपका पदस्थापन पत्र को लेकर अपडेट है। बाकी बहुत सारे जिले का आपका पदस्थापन पत्र दिया जा चुका, बहुत सारे जो टी आर ई टू या फिर टी आर ई फर्स्ट के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में चयनित शिक्षक थे, बहुत सारे शिक्षक अपने विद्यालय में योगदान वगैरह जो है वो कर लिए, यानी कार्यभार ले लिए और उसके बाद डेली आप लोग विद्यालय में जो है अपनी सेवा वगैरह जो है वो दे रहे हैं। बाकी बहुत सारे जिले का अभी तक स्कूल आवंटन भी आपका नहीं किया गया है। बहुत सारे जिले का आपका शेड्यूल वगैरह भी जो है आपके पदस्थापन पत्र वितरण वगैरह को लेकर आपकी अभी तक नहीं जारी किया गया है। तो जैसे ही अन्य जिले का जो कुछ भी आपका अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन वगैरह आता है तो आप सभी लोग को पता ही होगा कि इस platform right to education India जो हम शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए आइकन को प्रेस जो है जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.